angels angels मीन्स होता है farishte, अल्लाह की बनाए हुए मखलूक जो हमें दिखाई नहीं देती हैं। ये कह सकते हैं कि सर्वेंट्स ऑफ अल्लाह सुबहान व तआला हैं और हमारे हेल्पर्स हैं, हमारे मददगार हैं। अल्लाह ताला ने इनको हमारी मदद के लिए भी बनाया है और स्पेशली अपनी इबादत के लिए, अपनी बंदगी के लिए, अपनी पूजा के लिए बनाया है। ठीक है, angels मीन्स मीन्स farishte. ठीक है, एक होता है angle, A N G L E, G L E और ये जी ई एल एस है। ये एंगल मीन्स कोण होता है। कोण का मतलब जैसे एक लाइन ये खींची है, दूसरी लाइन ये खींची है, इन दोनों के बीच की जो जगह है इसे एंगल कहते हैं। इसे थीटा के नाम से शो करते हैं ज़्यादातर। ठीक, चलिए वो अलग टॉपिक है। तो angels जो हैं ये अरबिक वर्ड है एंजल, जिसका मतलब होता है मलक। हम इनको कहते हैं फरिश्तों को, एक फरिश्तों को मलक कह सकते हैं, बहुत सारे फरिश्तों को मलाइका, मलाइका यानी farishte यानी angels. If there is more than one angel, Malaika और angels are created by Allah. ठीक है, अगर एक से ज़्यादा एंजल हो तो मलाइका। मलाइका किसने बनाया है? अल्लाह सुबहाना व तआला ने। किस चीज़ से बनाया है? light से, यानी रोशनी से बनाया है। जैसे कि हमें उन अल्लाह ताला ने मिट्टी से बनाया है, clay से। clay माने मिट्टी। ANGELS are not like us, ये हमारी तरह नहीं है। हमारी क्या है, डिज़ायर्स हैं, हमें भूख भी लगती है, हमें नींद भी आती है, खाना पीना है, मन भी है, मन चाह रहा है तो कोई काम करेंगे, नहीं चाह रहा नहीं करेंगे ना। लेकिन इनके अंदर कोई डिज़ायर्स नहीं है, इच्छा नहीं है, ठीक है, अपनी चॉइसेस नहीं है, ठीक। ये बस अल्लाह का फर्मा बरदारी करते हैं, अल्लाह ने जो कह दिया वो करते रहते हैं हमेशा, जब तक कि दूसरा काम ना कहा जाए वो नहीं करेंगे, वही काम करते रहेंगे। बस जो इनको ड्यूटी दे दी गई अल्लाह की तरफ से वही करेंगे। ये फरिश्तों के सर्वेंट्स हैं, सॉरी अल्लाह के, नौज़ुबिल्लाह, they are his servants, ये अल्लाह के सर्वेंट हैं। They never disobey Allah, ये कभी भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला ने कहा कि जाओ उसकी मदद करो तो ये मदद करने नहीं जा रहे हैं, जाओ तुम रुकू में रहो तो रुकू में नहीं हो रहे, नहीं, ऐसा नहीं है। हर चीज़ एक बार में सुनते हैं और हमेशा वो करते रहते हैं। ठीक है, अलग अलग फरिश्तों के अलग अलग ड्यूटीज़ है। जैसे अल्लाह ताला ने आसमान इतना बड़ा है, इतना बड़ा आसमान है जिसके नीचे लाखों करोड़ों दुनियाएं हैं, लाखों करोड़ों अरबों खरबों सूरज हैं, है ना। और सूरज से बड़े बड़े सितारे हैं। दुनिया से तेरह लाख गुना बड़ा सूरज है, सूरज से कई गुना बड़े बड़े सितारे हैं, स्टार्स हैं जो बहुत दूर हैं, हमें छोटे दिखते हैं लेकिन बहुत बड़े हैं। ठीक है, तो उन और करोड़ों तारे एक गैलेक्सी में हैं। जैसे हमारी गैलेक्सी मिल्की वे, मिल्की आकाश गंगा है, उसी तरह बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, करोड़ों खरबों अरबों, हर गैलेक्सी में करोड़ों जो है सूरज हैं और बहुत सारा इस तरह से यूनिवर्स बनता है। उसके अलावा यूनिवर्स एक नहीं है, बहुत सारे यूनिवर्स मल्टीवर्स हैं।
तो उन ये सारी चीज़ें हैं तो एक आसमान के नीचे ना, हैं तो एक आसमान के नीचे। तो सोचिए अल्लाह ताला इसी तरह जो एक आसमान है इतना बड़ा है, वो इतना ऊपर है कि आज तक कोई साइंटिस्ट वहाँ तक नहीं पहुँच पाया। आसमान के ऊपर सात आसमान हैं, जो पहले हर दूसरा आसमान सात पहले आसमान से बड़ा है, कई गुना बड़ा है, ठीक है। ये आसमान से बड़ा, ये वाला आसमान इससे बड़ा, ऐसे ही चौथे आसमान पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जहाँ तक हैं, जिनको अल्लाह ताला ने आसमान में उठा लिया था, अब वो क़यामत से पहले इस दुनिया में उतारे जाएंगे दज्जाल को ख़त्म करने के लिए ना। इसी तरह हर आसमान पे अलग अलग फ़रिश्ते या नबी भी हैं अल्लाह ताला की, और हर आसमान पे अल्लाह ताला की इबादत के लिए फ़रिश्ते हैं। एक बारिश बराबर भी जगह नहीं है जहाँ पे फ़रिश्ते अल्लाह की इबादत में मशगूल ना हो। किसी से अल्लाह ने कह दिया कि तुम जो है सजदे में रहना, तो वो क़यामत तक सजदे में रहेंगे जब तक अल्लाह कहे ना, जब तक अल्लाह उनको कहेगा कि अल्लाह ताला एक दिन क्या होगा, सारे फ़रिश्तों को भी मार देगा। जब दुनिया ख़त्म करेगा तो सारे फ़रिश्ते मरेंगे इंसानों के साथ, आखिरी में जिब्रील अलैहिस्सलाम सारे फ़रिश्ते मरेंगे। जो अर्श यानी अर्श यानी तख्त जिसके ऊपर अल्लाह पाक हैं, उस चार उनके चार पाए रहे हैं, उन चारों अर्श पायों को जो है फ़रिश्ते पकड़े हुए हैं। वो जो अल्लाह जिसके ऊपर हैं तख्त के ऊपर, वो फ़रिश्ते भी अल्लाह उनको हुक्म दे देगा और वो भी मर जाएंगे। तो वो अलग ड्यूटी है। फिर अल्लाह ताला जोश में अब कहेगा कोई कहाँ है दुनिया वाले हैं ना बादशाह, तो वो एक अलग टॉपिक है अल्लाह ताला के बारे में है। तो अलग अलग angels अलग अलग कामों में इंगेज हैं। अलग जैसे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम, इनकी ड्यूटी क्या थी? कुरान के वर्सेस को नबियों तक जो है पहुंचाना, अल्लाह के हुक्मों को नबियों तक पहुंचाना। जैसे अल्लाह ताला ने उनको ड्यूटी दे दी तो अलग अलग नबी आते थे, अलग अलग नबियों के पास अल्लाह ताला की जो हुक्म तो होता था नबियों तक लेके आते थे, मैसेंजर तक ना। तो हमारे नबी के पास तेईस साल तक आए, लगभग बाईस साल पाँच महीने चौदह दिन में कुरान नाजिल हुआ है। तो तेईस साल तक ये आए, जिसमें अल्लाह पाक ने एक बार कह दिया ये हर बार अपनी ड्यूटी निभा। जब अल्लाह कहते हैं जब वो चले जाते हैं नबी के पास कुरान शरीफ का टुकड़ा लेकर, आयत का टुकड़ा लेकर, ठीक है। पूरा कुरान ऐसी धीरे धीरे करके तेईस साल में उतरा लगभग। और जब अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा तो कुरान के ज़रिए इंसानों की हिदायत के लिए, ठीक है, सही हिदायत मीन्स होता है सही रास्ता, गाइडेंस, है ना। अल्लाह कुरान और हदीस वो चीज़ है जिसको इंसान मजबूती से पकड़ ले तो दुनिया में भी कामयाब, आखिरत में भी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला appointed the angels to help. अल्लाह ताला ने angels यानी फ़रिश्तों को हमारी मदद के लिए अपॉइंट किया है। उन्होंने ऑर्डर किया कि वो हमारे कुछ दो फ़रिश्ते तो ऐसे हैं किरामन कातिबीन जो हमारे कंधे बैठे रहते हैं, वो हर टाइम हमारे अच्छे और बुरे अमाल लिखते रहते हैं। अच्छे अमाल को कहते हैं गुड डीड्स, बुरे अमाल को कहते हैं बैड डीड्स। जब अच्छे अमाल हम करते हैं, सोचते हैं खाली दिल में ये एक अच्छा हम काम करेंगे, नमाज़ पढ़ेंगे, कुछ भी अच्छा काम सोचते हैं दूसरे की भलाई, तो तुरंत जो है किराम जो अच्छा लिखने वाला फ़रिश्ता है, राइट हैंड राइट कंधे वाला, सीधी तरफ वाला, वो लिख लेता है तुरंत। और बुरा काम हम सोचते हैं तब नहीं लिखता है, क्योंकि ये इसको रोके रहता है। जो सीधी तरफ वाला फ़रिश्ता उल्टी तरफ वाले को रोके रहता है, अभी रुक जाओ, हो सकता है ना करे। तो नहीं लिखते हैं वो, फिर रोके रहता है, फिर जब कर लेते हैं तो एक ही बार लिखता है, फिर भी रोके रहता है कहीं कहीं ये है कि हो सकता है तौबा कर ले, तो इसलिए लिखने के बाद फिर हो सकता है ना लिखते हों कि वो रोके रहते हो कि हो सकता है तौबा कर ले, इसीलिए रात में तौबा करके ही सोना चाहिए। हो सकता है रात तक मौका मिल जाए तौबा करने का ना। We should never do, हमें भी कभी भी बैड डीड नहीं करना चाहिए, बुरे काम नहीं करना चाहिए। इसी तरह बहुत सारे farishte हैं, मैनी angels हैं। कुछ angels हमारे मौत के करीब में हमारे पास भी आते हैं और कुछ एक एंजल यानी कि farishte अल्लाह के इज़राइल इस्लाम है, वो मौत निका हम हम लोग को मौत देते हैं। उनका एक काम है कि हमारी रूह कब्ज़ करना है ना। उनका क्या नाम है? इज़राइल अलैहिस्सलाम, उनको मलिकुल मौत भी कहते हैं। इसी तरह एक farishte हैं मीकाईल अलैहिस्सलाम, पानी बरसाते हैं, इनका काम पानी बरसाना है, भूले भटकों का रास्ता बताना है। एक इसराफील अलैहिस्सलाम है, क़यामत के दिन दो बार सूर सूर फूकेंगे। सूर सूर माने बाजा होता है, इतना बड़ा बाजा सारी दुनिया के इंसान मिलकर उसे नहीं उठा सकते। ये फूकेंगे और इसकी वाइब्रेशन से पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी, क़यामत आ जाएगी। ठीक है, इसी तरह एक हफाज़ा farishte हैं जो हिफाजत करते हैं एक्सीडेंट वगैरह से। इसी तरह एक जहन्नम में जहन्नम के दरोगा जो है उनका नाम मालिक है, यानी कि हेल के दरोगा का, जहाँ पे लोग बुरे लोग जाएंगे। हमें भी अल्लाह हिफाजत करें, आप सबकी भी हिफाजत करें। और जन्नत के farishte का नाम आप कमेंट में बताइएगा, ठीक है। अरे हम बता ही दे रहे हैं, रहने देना, बताएं। रैयान, रिजवान, रैयान क्या नाम है? <laughs> They helped our रसूल। अच्छा, फरिश्तों ने मतलब इनकी डिटेल डिटेल भी है कि जंग हुई थी तो हम फरिश्तों ने मदद की। बहुत थोड़े से लोग थे मुसलमान, इस्लाम की जंग थी तो उसमें थोड़े से लोगों में अल्लाह ताला ने फरिश्तों की एक जमात भेज दी, उन्होंने हमारे नबी की मदद की और पूरी जमात जीत कर आई, ठीक है। ये सब है।